Hi good evening everyone, बहुत ही इंपॉर्टेंट व्लॉग के साथ आज फिर से हाजिर हूँ आपके सामने। So welcome to my new vlog. और आज का जो व्लॉग है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट बुक के बारे में होने वाला है। और बुक का नाम बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज की डेट में सब लोग मोटिवेशन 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 के बारे में बात करते हैं और एक बुक जो बहुत ही मेजरली मोटिवेशन में रोल प्ले करती है और बहुत कम लोगों ने इसके बारे में सुना है। बुक का नाम है Sometimes You Win Sometimes You Learn और लिखी गई है John C Maxwell के द्वारा। और बहुत ही इंटरेस्टिंग सी बुक है और इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए गए हैं। और जैसा कि नाम से ही पता लगता है कि Sometimes You Win Sometimes You Learn एक जर्नी के बारे में है कि कई बार आप जीतते हैं, कई बार आप सीखते हैं और अगर आप ना जीते हैं तब भी आप सीखते हैं ज़रूर हैं, राइट। सो इसके बारे में पूरी बात होती है पूरी बुक के अंदर। जो पॉइंट्स मैंने इसके अंदर आपके लिए सीखे हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो अगर आपके पास में पेन डायरी अवेलेबल हो तो प्लीज़ नोट्स बनाएं, क्योंकि अगर इसको दिमाग में रखने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि एक टेम्प्रेरी मोटिवेशन की तरह आप कुछ टाइम के बाद इसको भूल जाएं, राइट। तो सबसे पहले पॉइंट के ऊपर चलते हैं। कुछ लोग गलती करके बाहर आ जाते हैं और कुछ लोग उसमें फंसे रह जाते हैं। आपने नोटिस किया होगा कि आपके बचपन की सक्सेस, मतलब कोई आपने टॉप अचीवमेंट हासिल करी हो, आपने कोई क्रिकेट टीम में अच्छा रन बनाया हो, कोई आ, कोई फेस्टिवल में पार्टिसिपेट किया हो, उसमें कोई अच्छी परफॉर्मेंस आई हो, वो कम याद रहती है बजाय कि बचपन में कोई गलती रह गई हो या दस साल पहले भी कोई मिस्टेक हुई थी उसकी वजह से कोई नुकसान हुआ था, वो आज भी याद होगा और प्रॉपरली याद होगा एक एक जगह पे, राइट। तो कुछ लोग गलती करके उससे बाहर निकल जाते हैं और कुछ लोग उसमें फंसे रह जाते हैं। राइटर ने क्लियरली बोला इसके अंदर कि अगर आप जितनी जल्दी उससे हो सके उससे बाहर निकल जाएं, क्योंकि अगर आप उसमें फंसे रहे तो आपके फेलियर के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट, क्योंकि आप कुछ नया नहीं सीख पाते। अगला पॉइंट जो राइटर ने समझाने की कोशिश करी है उसमें ह्यूमिलिटी और प्राइड के बारे में बात करी गई है। ह्यूमिलिटी का मतलब होता है कि धैर्य, घमंड से बिल्कुल दूर रहना, और प्राइड का मतलब जैसे पता आपको घमंड ही होता है। ह्यूमिलिटी का मतलब होता है धैर्य और बिल्कुल शांत रहना और किसी भी घमंड में ना रहना, इसको कहते हैं ह्यूमिलिटी। और राइटर ने क्लियरली इसके अंदर बोला है कि प्राइड जो होता है वो होता है घमंडी लोगों का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क, और वो हमेशा अपनी प्रॉब्लम के लिए दूसरों को दोष देते रहते हैं, राइट, कि उनकी लाइफ में कुछ भी बड़ी से बड़ी छोटी से छोटी प्रॉब्लम होगी ना, अरे उसकी वजह से हुई है, और वो अपना घमंड हमेशा बरकरार रहते हैं। और ऐसे लोग कभी भी कुछ नया सीखने के लिए हमेशा पीछे रहते हैं, उनको वो लगता है कि मुझे सब आता है। और जो ह्यूमिलिटी जिनके अंदर होती है लोगों के अंदर, वो बिल्कुल विनम्र होते हैं और, और इस प्रोसेस में समय लगता है। हम्बल बनने के लिए, अपने आप को विनम्र बनाने के लिए समय लगता है, राइट। तो राइटर ने यहाँ पे क्लियरली बोली ये बात। राइटर ने अगले पॉइंट के अंदर ये बोला है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है और किसी भी चीज़ को सीखने का पहला स्टेप होता है लर्निंग, और उसमें आती है सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी। आपने कभी अपने ऑफिस के अंदर देखा होगा कि आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी देने की कोशिश की जाती है आपके सीनियर्स के द्वारा, और जो लोग वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं एक टाइम के बाद में उनको ज़्यादा चांसेस और मिलने लगते हैं, बजाय कि जो लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से हमेशा पीछे रहते हैं, राइट। ऐसे लोगों को चांसेस बहुत कम, ना के बराबर मिलते हैं, राइट। <clears throat> और जो लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं ना, उनके लिए लर्न करना और ग्रो करना काफ़ी हद तक आसान हो जाता है, बट उनकी थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। हाँ, मैं मानता हूँ कि रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से आपको और ज़्यादा टास्क करने पड़ते हैं और उसी टाइम के अंदर, फ्रेम के अंदर करने पड़ते हैं, बट आपका लर्निंग एंड ग्रोथ बढ़ जाता है। और राइटर फिर ये बोलते हैं कि अगर आप रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं तो आपकी लाइफ हमेशा दूसरों के तरीके से चलती है, राइट। अगर आप कोई काम नहीं करना चाहते हैं तो या तो आप उसको बहाने पे टाल देंगे तो आपकी ज़िंदगी बहाने के बल पे चलेगी, या तो आपका वो काम कोई और करने लगेगा, तो आपका सारा जो प्लानिंग है आप रिस्पॉन्सिबिलिटी ना लेने की वजह से अपनी लाइफ का कंट्रोल एक्सटर्नल फैक्टर्स के ऊपर डाल देंगे, चाहे वो मौसम हो। कई बार आपने सुना होगा ना कि यार तबीयत ठीक नहीं है इस वजह से ये काम नहीं कर सकता, बाहर बारिश हो रही है इस वजह से ये काम नहीं कर सकता। और यहाँ पर सबसे बड़ा चैलेंज क्रिएट होता है कि आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए वो बहाना चुना, अब वो बहाना आपकी लाइफ डिसाइड करेगा, आपकी जो भी एक्सटर्नल फैक्टर्स जो हैं वो आपको डिसाइड करने वाले हैं कि आप क्या करेंगे, राइट। अगला पॉइंट जो कि सक्सेसफुल होने के लिए राइटर ने बोला है, सक्सेसफुल मतलब किसी भी चीज़ में आगे बढ़ने के लिए बोला है राइटर ने, इंप्रूवमेंट। और राइटर ने क्लियरली यहाँ पे बोला है कि मोस्टली लोग इंप्रूवमेंट एकदम से चाहते हैं, जबकि इंप्रूवमेंट टाइम लेती है। मतलब अगर आपने कोई नई स्किल सीखना स्टार्ट किया है तो आप उसमें धीरे धीरे करके इंप्रूव करते हैं, एकदम से कोई भी इंप्रूव नहीं करता, राइट। इमीडिएट सक्सेस बहुत ही कम लोगों को मिलती है और हर कोई अगर इसके पीछे दौड़ने लगेगा तो हर कोई प्रॉब्लम में, टेंशन में रहेगा, राइट। तो इंप्रूवमेंट समय के साथ करते रहना चाहिए और हमेशा यह ध्यान रखें कि इमीडिएट सक्सेस से बचने की कोशिश करनी है। आपको इमीडिएट इंप्रूवमेंट नहीं मिलेगा, बट अगर आप धीरे धीरे करके प्रैक्टिस करते रहेंगे तो डेफिनेटली आपको वो इंप्रूवमेंट दिख जाएगा। और जो आप हासिल करना चाहते हैं वो आप फोकस के साथ में अगर आप उसमें इंप्रूवमेंट करते रहेंगे तो डेफिनेटली आप वो अचीव कर सकते हैं। अगला पॉइंट आता है प्रिपरेशन एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। मतलब किसी भी चीज़ की तैयारी करना और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सक्सेस के लिए दो इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं, राइट। और यही रास्ता तय करते हैं कि आप सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे, राइट। और ये क्लियरली यहाँ पे राइटर ने समझाने की कोशिश करी है। तो आप जो भी काम करना चाहते हैं उसके लिए प्रिपेयर करते रहें और उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना सीखें, आपकी सक्सेस आपके करीब और आती चली जाएगी। अगले पॉइंट के अंदर राइटर ने बोला है होप के बारे में, आशा रखना। और ये हमेशा मोटिवेशन देता है लर्निंग के अंदर। अगर आपने कभी नोटिस किया हो कि लाइफ में जब सब कुछ ख़राब चल रहा है और आप बिल्कुल डाउन रहते हैं, आप बोलते हैं अपने आप को कि यार अब ये काम नहीं हो सकता, मैं हमेशा ये ना मेरे बस की बात नहीं है या मैं मेरे लिए नहीं बना ये काम, तब आपके अंदर से अगर आप छः सात दिन डिप्रेशन में रहते हैं तो एक ऐसी आवाज़ आती है जो बोलती है यार जो हो गया हो गया ना, अब अब करते हैं ना, अब देख लेते हैं जो होता है, ठीक है, अब मैं अपनी हंड्रेड परसेंट दूंगा, जो हो गया उसको भूल जाओ, राइट। तो यहाँ पे वर्ड आता है होप, आशा की किरण। तो अगर आप होप रखते हैं तो आपको ये हमेशा मोटिवेशन देता है लर्निंग के लिए। और जब आप लर्निंग करते हैं, सीखते जाते हैं, तो कुछ नया, कुछ अच्छा लेके ज़रूर आते हैं, राइट, कुछ अच्छा निकाल के ज़रूर लाते हैं चीज़ों को।
अगले पॉइंट के अंदर राइटर ने लिखा है winning isn't everything learning is. Writer ने बोला है हमेशा जीतना ज़रूरी नहीं होता, सीखते रहना ज़रूरी होता है। और आज की डेट में सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि लोग सीखे बिना ही जीतना चाहते हैं। तो सबसे बड़ा मिथ है कि आप बिना सीखे जीत सकते हैं, किसी को कॉपी करके सीख सकते हैं। तो हमेशा याद रखें कि सीखने पे ध्यान रखें, लर्निंग के पे ध्यान रखते रहें, रिस्पॉन्सिबिलिटी रहते रहें, फोकस रहें, होप को बनाए रखें और आप अपनी सक्सेस की तरफ आगे बढ़ जाएंगे और सक्सेसफुल होने के चांसेस बाकी भीड़ से आपके ज़्यादा रहेंगे, राइट। अगले पॉइंट के अंदर राइटर ने बोला है कि if you live with a victim mindset your life will be handled by external factors, right. कि अगर आप अपनी लाइफ को विक्टिम की तरह जिएंगे कि यार हर चीज़ें मेरे साथ ही गलत होती हैं, मेरे साथ ही ये क्यों होता है, मैं हमेशा मैं ही क्यों गलत सिचुएशन में फंस जाता हूँ, अगर आप अपने आप को विक्टिम प्ले करते रहेंगे हमेशा, तो हमेशा आपकी ज़िंदगी बहानों पर टिकी रहेगी। तो आप ये समझें, होप रखें, रिस्पॉन्सिबिलिटी लें, लर्निंग को अपनी बेहतर बनाते जाएं, फोकस रखें। ये चार पांच चीज़ों पर अगर आप काम करते रहेंगे तो सक्सेसफुल होने के चांसेस आपके बढ़ेंगे और कभी भी अगर आप फेल हो जाएं तो अपने आप को बिल्कुल डाउन ना गिराएं, राइट। सो ये पूरी बुक का जो भी सार था मैंने आपके साथ में शेयर किया है। प्लीज़ मुझे बताएं आपको कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट सबसे अच्छा लगा, और अगर आपने नोट्स बनाए तो प्लीज़ ये भी बताएं कि आपने नोट्स बनाए हैं। तो थैंक यू सो मच ये व्लॉग देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में किसी और अमेजिंग बुक के साथ में, कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट के साथ में। तो thank you so much everyone, have a great day ahead. Thank you so much.